मेरे प्रिय कैडेट्स, आप सभी को मेरा नमस्कार। आज दिनांक 4 फरवरी 2021 आज के दिन हम दसवीं कक्षा से संबंधित पूरक पाठ्यपुस्तक, जिसका शीर्षक है संचयन भाग दो से दूसरा अध्याय है, सपनों के से दिन। इस अध्याय का रिवीजन के तौर पर फिर से अध्ययन जो है कर रहे हैं। मैं आशा करता हूँ कि आपको यह समझ में आएगा। यह एक कहानी है जो गुरुदयाल सिंह की, जो बचपन की और स्कूली दिवस में किस तरह वो शिष्टाचार हो या खेलकूद हो, उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो इसके लेखक जो हैं गुरुदयाल सिंह, जो स्वयं इस उनके नटखट के बारे में हो या स्कूली के, स्कूल के दिनों के बारे में यहाँ पर वर्णन किया गया है। तो यहाँ पर जो है यह जो है निचले वर्ग के यानी मध्यम वर्ग में आने वाले जो यहाँ एक साथ पढ़ा करते थे, तो जब छोटे थे उस समय जो यहाँ पर हर लकड़ी पर खोदना और खराचे कर यानी जो है घायल होकर आना, तो यहाँ पर माँ हो या बहन हो उन्हें जो है सांत्वना देने के बजाय मारती थी। और कईयों के पिताजी जो हैं गुस्सैले थे तो पीट कर जो है नाक मुँह से लहू बहने लगता। तो इस तरह वहाँ के जो है बच्चे इस तरह शरारती होते थे, उनमें से यह लेखक भी थे। तो बहुत सारे दोस्त मिल गए थे। इतना जो है पीटने के बावजूद भी वह खेलने के लिए फिर से जाते। जब ये अध्यापक बने तो एक बार जो मनोवैज्ञानिक विषय पढ़ रहे थे तब समझ में आया इतना मारपीट होने के बावजूद भी वो क्यों फिर से खेलने के लिए निकल जाते। तो उसी बीच जो है हर एक जगह हो, उस समय शिक्षा की उतना महत्व नहीं था। जो कुछ लोग, कुछ लड़के जो हैं एक बार अपना बस्ता जो है फेंक देते तो और तालाब के किनारे या फेंक देते तो फिर एक बार वह स्कूल को नहीं जाते थे। तो उनके घर में भी उतना ज़बरदस्ती भी नहीं करते थे। यहाँ तक कि परचूने यानी ग्रोसरी बेचने वाले ठेकेदार ये भी अपने बच्चों को जो है स्कूल भेजने में उतना दिलचस्पी नहीं लेते थे। जब भी जो अध्यापक उनसे बात करते थे तो परचूने से या अड़तिए से वे कहते थे कि इनको कोई तहसीलदार नहीं बनना है और पढ़ लिख कर लंडे पढ़वा कर तो दुकान में ही इनको जो है खाता लिखाने के लिए बस उतना ही काफ़ी है, ऐसे कहते हैं। तो यहाँ तक जो है कहानी हुई थी, जो वहाँ की जो लेखक बता रहे हैं कि हालात किस प्रकार थे, पढ़ाई के बारे में उतना लड़कों को हो, उनके माँ माता पिता को हो उतना दिलचस्पी नहीं थी। यहाँ तक जो है कहानी हो गई थी। यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं गुरुदयाल सिंह को जो <clears throat> बैठे हुए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारे आधे से अधिक साथी राजस्थान या हरियाणा से आकर मंडी में व्यापार या दुकानदारी करने आए परिवारों से थे। यानी यहाँ पर जो है अधिकतर इनके गांव में जो है राजस्थान हरियाणा से आकर मंडी व्यापार यानी व्यापार करने के लिए, दुकानदारी करने के लिए जो ऐसे परिवार रहते थे। जब बहुत छोटे थे तो उनके बोली कम समझ आती, समझ पाते, यानी राजस्थानी हो या हरियाणी हो उतना समझ नहीं पाते थे छोटे होने के कारण। उनके कुछ शब्द सुनकर हमें हंसी आने लगती। देखिए कुछ भाषा समझ में नहीं आती है तो हंसी के बजाय और कोई चीज़ नहीं होती है। परंतु खेलते तो सभी एक दूसरे की बात खूब अच्छी तरह समझ लेते। देखिए जब खेलने बच्चे जाते तो लड़के कोई भी भाषा हो जो क्या करना है वह से बखूबी निभाते थे, खूब अच्छी तरह एक में एक दूसरे को समझ लेते थे। चलिए आगे देखेंगे। पता भी नहीं चला कि लोकोक्ति लोकोक्ति अनुसार, पता भी चला कि लोकोक्ति अनुसार यह खेड़न यह खेड़न दे दिन चार कैसे कब बीत गए। एक खेड़न का अर्थ होता है, चार का अर्थ है खेलने के दे दिन चार, यानी खेलने के दिन ही चार होते हैं, कैसे कब निकल गए पता नहीं। हम में से कोई भी ऐसा न था जो स्कूल के कमरे में बैठकर पढ़ने को कैद न समझता हो। देखिए सभी जो है कैदी के, उनको कैद जैसे बंद करके रखा है ऐसे समझते थे स्कूल में बैठ बैठना, यानी सभी उनके मित्र। कुछ अपने माँ बाप के साथ जैसा भी था काम कराने लगे, तो माँ बाप के साथ जो है काम कराने लगे थे।
बचपन में घास अधिक हरी और फूलों की सुगंध अधिक मोहक लगती थी। देखिए बचपन में जो है घास बहुत अधिक हरी जो है दिखती थी, फूल का फूलों की सुगंध भी बहुत अच्छी लगती थी। यह सब शायद आधी सदी पहले किसी पुस्तक में पढ़ी पढ़े थे, परंतु आज तक याद है। याद रहने का कारण यही है कि यह वाक्य बचपन की भावनाओं सोच समझ के अनुकूल होगा, परंतु स्कूल के अंदर जाने से रास्ते के दोनों ओर जो अलियार के बड़े ढंग से कटे छांटे झाड़ उगे थे, जिन्हें हम डंडिया कहा करते, डंडिया कहा करते थे, ठीक है। उनके नीम के पत्तों जैसे पत्तों की महक आज तक भी आंख मूंद कर महसूस कर सकता हूँ। नीम के पत्तों का जो सुगंध है वह आँख बंद कर यानी मूंद कर यानी जो है आँख बंद कर भी उसे मैं पहचान सकता हूँ। उन दिनों स्कूल की छुट्टी क्यारियों में, क्यारी यानी जो बगीचा होता है, फूल भी कई तरह के उगाए जाते थे। देखिए उस समय जो है क्यारियों में फूल के जो है उगाया करते थे, जिनमें गुलाब, गेंदा और मोतिया की दूध सी सफ़ेद कलियां भी हुआ करती। देखिए जब आप फूलों की क्यारियों में जाएंगे तो आपको महक इतनी अच्छी आएगी। यहाँ पर सफ़ेद सफ़ेद दूध जैसे कलियों का इन्होंने वर्णन किया है। ये कलियां इतनी सुंदर और खूबसूरत खुशबूदार होती थी कि हम चंदू चपड़ासी, चपड़ासी यानी चपरासी, ठीक है, से आंख बचाकर कभी कभार एक दो तोड़ लिया करते। चपरासी यानी जो वह क्यारी यानी बगीचा को संभालने वाला माली, उससे आंख बचाकर यानी उससे बचकर जो है कभी कभार एक दो तोड़ ही ले आते थे। उनके बहुत तेज सुगंध आज भी महसूस कर पाता हूँ, आज भी वह महसूस वे कर पाते हैं। यहाँ पर लेखक बता रहे हैं स्वयं किस तरह वह शरारत करते थे, चपड़ासी से बचकर जो है वहाँ पर फूलों के बगीचे बगी बगीचा से जो है एक दो फूल तोड़ कर लाते थे। उनकी सुगंध आज भी उनको महसूस कर पाता हूँ, परंतु यह याद नहीं कि उन्हें तोड़कर कुछ देर सूंघ कर फिर क्या किया करते। देखिए सूंघते तो तो ज़रूर थे, उसके बाद क्या करते थे वो पता नहीं।
शायद जेब में डाल लेते, माँ उसे धोने में, धोने से समय निकाल कर बाहर फेंक देती या हम ही स्कूल से बाहर आते उन्हें बकरी के मेमनों की भांति चर आया करते। देखिए, बकरी की मेमने यानी जो बकरे का जो बच्चा है वो किस प्रकार खाता रहता है किसी पत्तों को, उस तरह कभी कभार माँ धोते समय उसे अपने जेबों में से निकाल कर उसे फेंक देती थी। कभी कभार हम स्कूल से आते समय उस फूलों को कभी कभी जो मेमने के बच्चे की तरह, बकरी की बच्चे की तरह हम उसे चर जाते हैं, नहीं खा जाते हैं। ठीक है, चलिए आगे क्या होता है देखेंगे। तो अपने कितने अच्छे अनुभव को आपके सम्मुख रखने का प्रयास कर प्रयास कर रहे हैं गुरुदयाल सिंह। जब अगली श्रेणी में दाखिल होते तो एक और तो कुछ बड़े सयाने होने के एहसास से उत्साहित भी होते, सयाने होने के एहसास से उत्साहित भी होते, परंतु दूसरी ओर नई पुरानी कापियों किताबों से जाने कैसी बास आती कि उन्हें मास्टरों के डर से कांपने लग, लगते जो पिछली श्रेणी में पढ़ा चुके होते। तो यहाँ पर जो है, जो यहाँ पर नए और पुरानी किताबों की यहाँ पर बात कर रहे हैं। किताबें पुरानी होती थी, कापियाँ नए होते थे, तो उनके अलग सा एक महक आती थी। तो देखिए आगे क्या होता है। तब स्कूल में शुरू साल से एक डेढ़ महीना पढ़ाई हुआ करती, साल में डेढ़ एक डेढ़ महीना उतना ही, फिर डेढ़ दो महीने की छुट्टियाँ छुट्टियाँ शुरू हो जाया करती। देखिए तभी पढ़ाई से भी ज़्यादा जो है छुट्टियों का महीना होता था, इसके लिए जो है मौज मस्ती ज़्यादा किया जाता था। आजकल आप देख सकते हैं कि छुट्टियाँ कमी और जो है स्कूल का अवधि जो है ज़्यादा है, इससे बच्चे ऊब जाते हैं। पहले की तरह होगा तो बहुत अच्छा होगा, ऐसे हम सब सोचते हैं। पहले के ज़माने में पढ़ाई के साथ साथ छुट्टियाँ भी उतनी ही ज़्यादा होते थे। अब तक जो बात अच्छी तरह याद है वह छुट्टियों के पहले और आखिरी दिनों का फ़र्क था। पहले दो तीन सप्ताह तो खूब खेल कूद हुआ करती। पहले तो भूल कर ऐसे ही छुट्टी है तो खेल कूद ज़्यादा होती थी। हर साल ही माँ माँ के साथ ननिहाल चले जाते, माँ के साथ जो है छुट्टियों में ननिहाल जो गांव में चले जाते। वहाँ नानी खूब दूध दही मक्खन खिलाती, बहुत प्यार करती। देखिए जब नानी के गांव जाते थे तो उसे खूब दूध दही देना हो या मक्खन खिलाना हो खिलाती थी। छोटा सा पिच पिछड़ा गांव था, छोटा सा पिछड़ा गांव था, परंतु तालाब हमारी मंडी के तालाब जितना ही बड़ा था।
दोपहर तक तो उस तालाब में नहाते, फिर नानी से जो जी, जो जी में आता मांग कर खाने लगते। नानी हमारे बोलने के ढंग या कम खाने के कारण बहुत खुश होती। अपने पोतों पोतों को हमारी तरह बोलने और खाने पीने को कहती। जिस साल ननिहाल न जा पाते, उस साल भी अपने घर से थोड़ा बाहर तालाब पर चले जाते। देखिए तो उस नहीं होता था तो कभी कभार नानी के गांव नहीं जाना होता था तो तो अपने गांव में ही जो है थोड़ा बाहर तालाब में खेलने जाते, यानी कपड़े उतार पानी में कूद जाते और कुछ समय बाद भागते हुए एक रेतीली ठेली पर जाकर रेत के ऊपर लेटने लगते। देखिए, जब पानी में डूबकर आकर फिर से रेत में जो है अपने पूरे शरीर को वह चिपका लेते थे। गीले शरीर को गर्म रेत से खूब लथपथ कर उसी तरह भागते किसी ऊंची जगह से तालाब में छलांग लगा देते। रेत को गंदेले पानी से साफ कर दी, फिर ठेले की ओर भाग जाते। याद नहीं कि ऐसा पाँच दस बार करते या पंद्रह बीस बार। देखिए, यहाँ पर एक बार वह पहले जाकर जो है पानी में डूब कर आते थे, बाद में जो है रेतीली जगह पर आकर सभी जो है रेत जो अपने शरीर पर लगाकर फिर से नदी में जो है छलांग मारते। ऐसे जो है पंद्रह बीस बार करते। कोई जो नदी के किनारे होगा तो गांव उनको पता होगा, हम भी नदी के किनारे थे, ऐसे बहुत शरारत किए हैं। कई बार तालाब में कूद कर ऐसे हाथ पांव हिलाने लगते जैसे बहुत अच्छे तैराकों हो। देखिए तैराक, ठीक है। परंतु एक दो को छोड़े छोड़ मेरे किसी साथी को तैरना नहीं आता था। कुछ तो हाथ पांव हिलाते हुए गहरे पानी में चले जाते तो दूसरे उन्हें बाहर लाने आने के लिए किसी भैंस के सींग या दुम पकड़कर बाहर आने की सलाह देते। देखिए, जो भैंस हो या गाय हो वह बहुत अच्छे तरह से तैरते हैं। कभी आपने भी देखा होगा, यह बहुत आपको जब तैरते समय जो एकदम जो है थक जाते थे तो तब उस समय भैंस के सींग हो या दुम हो पकड़कर बाहर आने की आपने भी देखा होगा। सलाह देते वहाँ पर उनके मित्र उन्हें ढांढस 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 यानी जो है उन्हें हौसला देते थे।
कूदते समय मुंह में गंदला पानी भर जाता तो बुरी तरह खांसते। कई बार ऐसा लगता कि सांस रुकने लगी है, परंतु हाय हाय करते किसी ने किसी तरह तालाब के किनारे पहुंच जाते। तो यहाँ पर आपने देखा कि जो गुरुदयाल सिंह छोटे थे तब वह जो है कली जो है क्यार में जो है फूलों के एक दो चपरासी से आंखों से बचकर जो है चुरा लेते थे। और जो है जब छुट्टियों में वह अपने नानी के गांव नैनीहाल चले जाते हैं, वहाँ पर खूब जो है खाना पीना करते। उसके बाद जो है जभी जभी तालाब में जाते थे तो वहाँ पर रेतीले जो है रेत अपने शरीर पर लगाकर पंद्रह बीस बार जो है छलांग लगाते थे ऐसे करते हुए। तो उसी बीच जो है तैराकू जो हैं सभी मित्र तैरते समय कुछ थक जाते थे तो उन्हें भैंस के सींगों के ज़रिए जो है उन्हें बाहर लाने की कोशिश करते। कभी कभी गंदीला जो पानी है वह कभी मुंह में चला जाता तो खांसने लगते। तो देखेंगे और भी ऐसे कैसे इनके शरारतें हैं जो मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो।